सोनपुर नामक एक छोटे से गांव में मदन लाल अपने परिवार के साथ रहता था। उसके परिवार में उसकी पत्नी और उसकी इकलौती बेटी आरती थी। आरती बहुत ही सुंदर और सुशील लड़की थी। गांव की होने की वजह से वो बहुत सीधी सादी थी और उसे शहर के बारे में ज्यादा पता नहीं था। लेकिन उसके लिए शादी का जब रिश्ता आता है तो वो शहर से आता है। एक दिन उसकी होने वाली सास पद्मिनी अपने बेटे और बेटी के साथ आरती को देखने के लिए आती है। भाई साहब, हमें आपकी बेटी एक नजर में पसंद आ गई। हमें कोई दहेज वहेज नहीं चाहिए, बस हम आपकी बेटी को जल्द ही ब्याह कर ले जाएंगे।
बहन जी, मेरी बेटी गांव की सीधी साधी सी लड़की है, अगर कोई भूल चूक हो जाए तो प्यार से समझा देना।
<laughs> आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, मैं भी बेटी की माँ हूँ, सब समझती हूँ। वो लोग वापस घर आ जाते हैं। तब पद्मिनी का बेटा कमल अपनी माँ से कहता है,
माँ, सब कुछ ठीक था, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जैसे वो लड़की शहर में एडजस्ट नहीं कर पाएगी, कुछ ज्यादा ही सीधी सिंपल है।
बेटा, मेरी नजरें बड़ी पारखी हैं, मैंने उस लड़की के अंदर बहुत सारे गुण देखे हैं। वो घर को बहुत अच्छे से संभाल लेगी। तुम तो बस शादी की तैयारी करो। कुछ महीने बाद ही कमल और आरती की शादी धूमधाम से हो जाती है और आरती गांव को छोड़कर शहर आ जाती है। कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं। एक दिन कमल अपनी बहन और आरती के साथ बाजार में सामान खरीदने जाता है। तभी, भैया बहुत तेज भूख लगी है, चलो ना वो नुक्कड़ वाली दुकान पर गरम गरम छोले भटूरे खाते हैं।
हाँ यार, भूख तो बहुत तेज लगी है। चल ठीक है, ऐसा करते हैं पहले छोले भटूरे खा लेते हैं, उसके बाद बाकी का सामान ले लेंगे।
वो तीनों छोले भटूरे वाली की दुकान के पास जाते हैं। वहां काफी भीड़ थी। उस दुकान के भटूरे बहुत फेमस हैं। वो दुकान वाला बड़े बड़े भटूरे बनाया करता था। आरती ने आज से पहले कभी भी भटूरे नहीं खाए थे। वो इतने बड़े भटूरे देखकर अचानक से बोल पड़ती है, अरे बाप रे, कितनी बड़ी बड़ी पूरियां हैं। ऐसा बोलते ही आसपास खड़े लोग हंसने लगते हैं, यहाँ तक कि कमल और उसकी बहन भी। लेकिन फिर कमल गुस्से में आरती की तरफ देखता है और कमल की बहन अपनी भाभी से कहती है, भाभी थोड़ा धीरे बोलो, ये पूरियां नहीं भटूरे हैं। आपने इतनी तेज से बोला, देखो आसपास के सभी लोग हमारे ऊपर हंस रहे हैं। मुझे माफ करना, मुझे नहीं पता था कि इन्हें भटूरे कहते हैं। मैंने आज से पहले इन्हें कभी खाया भी नहीं है।
मैंने माँ से कहा था कि किस फूहड़ को मेरे पल्ले बांध दिया है जिसे भटूरे और पूरी में अंतर भी नहीं पता।
आरती को बहुत बुरा लगता है, लेकिन तेज भूख के कारण वो कुछ नहीं बोलती और तीनों चुपचाप खड़े होकर छोले भटूरे खाने लगते हैं। घर आकर कमल अपनी माँ को सारी बात बताता है और गुस्से में बोलता है,
और ले आओ अपनी सुघड़ बहू को गांव से। कितनी शर्मिंदगी हुई, सब लोगों के सामने मुंह फाड़ कर बोल दिया बड़ी बड़ी पूरियां।
क्यों छोटी सी बात का बतंगड़ बना रहा है बेटा? जिस चीज के बारे में वो जानती ही नहीं थी तो निकल गया मुझसे। बेटा, जिस चीज के बारे में तुझे पता ना हो तो पहले पूछ लेना, इस तरह तेज तेज से मत बोलना। हम्म, मैं जानती हूँ तुम बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की हो, जल्दी सब कुछ समझ जाओगी।
हाँ हाँ क्यों नहीं माँ? पहले तो अपनी लाडली बहू को यह समझाओ कि पूरी पूरी होती है और भटूरे भटूरे होते हैं।
आरती के मन को कमल की बात लग जाती है। वो घर पर ही भटूरे बनाने की प्रैक्टिस करने की सोचती है। वो अपनी सास से बोलती है, माँ जी, वो उस दिन जो हमने भटूरे खाए थे वो बहुत ही अच्छे थे। मैं उन्हें घर में बनाना चाहती हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता वो कैसे बनते हैं। आप मुझे बताओगी? अरे कोई मुश्किल नहीं है बेटा, बस पूरी में गेहूं का आटा लगता है और वो मैदे से बनती है। चल आ, मैं तुझे बनाना सिखाती हूँ। पद्मिनी आरती को भटूरे बनाना सिखाती है, लेकिन बहुत कोशिश के बाद भी आरती से भटूरे नहीं बन पाते। शाम को वो जैसे तैसे बने हुए भटूरे कमल और अपनी ननद को खाने के लिए दे देती है। कमल हाथ में भटूरा लेकर हंसने लगता है।
<laughs> तुम जाहिल और जाहिल ही रहोगी, तुम्हें शहर के रंग ढंग कभी नहीं आएंगे, तुमसे तो भटूरा तक नहीं बना। सच कहा था तुमने बड़ी बड़ी पूरी, तुमने तो बड़ी बड़ी पूरी ही बनाकर रख दी।
भाभी, तुम ये एक्सपेरिमेंट रहने दो, तुम्हारे बस के नहीं है भटूरे बनाना। आप कोशिश कर रहे हो लेकिन भटूरे बन नहीं पा रहे तुमसे। भैया, मैं इतने तेल वाले भटूरे नहीं खा सकती, आप मेरे लिए पिज्ज़ा ऑर्डर कर दो प्लीज़। पद्मिनी कुछ नहीं बोलती, वो चुपचाप एक भटूरा खा लेती है। आरती को समझ में नहीं आ रहा था कि उसने तो खुशी खुशी में इतने सारे भटूरे बना दिए जो सबको पूरी लग रहे हैं, अब वो इनका क्या करे। तभी उसे नुक्कड़ पर बैठी हुई एक गरीब भिखारन का ख्याल आता है और वो सारे भटूरे और छोले पैक कर वहां ले जाती है। अम्मा, मैं गांव की सीधी सादी लड़की हूँ, मुझे छोले भटूरे बनाना नहीं आता, लेकिन मैंने बहुत कोशिश करने के बाद बनाया, पर पर घर में किसी को पसंद नहीं आए। मैं इनको फेंकना भी नहीं चाहती, इससे अन्न का अनादर होगा। आप इन्हें ले जाओ और अपने परिवार के साथ खा लेना, और ना अच्छे लगे तो फेंक देना। नहीं नहीं बेटा, मैं फेंकूंगी क्यों? पूरा दिन यहाँ बैठकर भीख मांगती हूँ दो टाइम के खाने के लिए, तो ये मुझे दे दो। और मेरी एक बात याद रखना, कोई भी जन्म लेते ही कोई चीजें नहीं सीख कर आता है, धीरे धीरे सब कुछ सब कुछ आ जाता है। मैं तुझे आशीर्वाद देती हूँ, आज के बाद तेरे हाथ के बने हुए छोले भटूरे बहुत ही अच्छे बनेंगे, सब हाथ चाट चाट कर खाएंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अम्मा, इनको खा लेना, अब मैं कभी छोले भटूरे नहीं बनाऊंगी। आरती का दिल बड़ा दुख रहा था। वो मन ही मन सोच लेती है कि जो चीज मुझे नहीं आती वो अब मैं कभी नहीं बनाऊंगी। समय ऐसे ही बीत जाता है। एक दिन कमल बुखार से तपा हुआ घर आता है। अरे आपको तो तेज बुखार हो गया, आप आराम से लेट जाओ, मैं आपके लिए अभी खाना और दवाई लेकर आती हूँ।
तुम रहने दो, शिखा से कह दो वो दे देगी, तुम न जाने दवाई के नाम पर क्या खिला दो।
कमल की बहन आकर उसे दवाई दे देती है। देखते ही देखते छह महीने बीत जाते हैं। कमल ने जो खाट पकड़ी फिर छोड़ी ही नहीं। बड़े से बड़े हॉस्पिटल में उसका इलाज कराया गया, पानी की तरह पैसा बह गया, लेकिन उसकी तबीयत में बिल्कुल भी सुधार नहीं हुआ, जिस कारण घर की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गई।
माँ, मैं सोच रही थी कि कोई नौकरी ढूंढ लूँ। हे भगवान, समय कैसे बदल जाता है। आज अपनी बेटी के मुंह से ये बात सुनकर मुझे कितनी तकलीफ हो रही है मैं बता नहीं सकती। तभी कमल आरती को आवाज देकर बुलाता है।
मैं जानता हूँ मेरी बीमारी पर बहुत पैसा खर्च हो गया है, तुम सब परेशान हो, लेकिन आरती मेरा छोले भटूरे खाने का बहुत मन कर रहा है।
छोले भटूरे, माफ करना लेकिन अभी घर में इतने पैसे नहीं हैं। हाँ, थोड़े से छोले रखे हैं, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे लिए घर पर ही बना सकती हूँ। मैं जानती हूँ मैं छोले भटूरे बनाना नहीं जानती, लेकिन अगर आपका मन कर रहा है तो मैं बना दूंगी।
दवा खा खाकर मेरा मुंह बहुत कड़वा हो गया है। ठीक है आरती, तुम छोले भटूरे बना लो।
आरती रसोई में जाकर छोले भटूरे बनाने की तैयारी करने लगती है और थोड़ी ही देर में वो छोले बना जैसे ही भटूरे बनाने लगती है। हे भगवान, मुझे तो भटूरे बनाने भी नहीं आते, ये फिर खराब बन जाएंगे। कमल का बहुत मन है, अब क्या कर सकती हूँ। आरती भटूरा बेल कर जैसे ही कढ़ाई में डालती है वो बिल्कुल बाजार के भटूरे जैसा बनता है। ये देखकर आरती खुश हो जाती है। वो दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह कई भटूरे बनाती है और वो बिल्कुल बाजार के जैसे दिखाई दे रहे थे। जब वो कमल को खाने के लिए देती है तो वो तारीफ कर उठता है।
वाह आरती, तुमने तो बहुत ही अच्छे छोले भटूरे बनाए हैं, बिल्कुल बाजार जैसे।
गजब के छोले भटूरे हैं, मैंने आज तक इतने स्वादिष्ट छोले भटूरे नहीं खाए। भाभी, आपने तो उस दिन के बाद कभी छोले भटूरे बनाई नहीं और आज बनाए तो गजब के बना दिए। मैं तो सोच रही हूँ क्या नौकरी करना, क्यों ना हम लोग छोले भटूरे की दुकान ही खोल लें। हाँ हाँ, क्यों नहीं, हम अपना काम कर सकते हैं। क्या आप लोग सच कह रहे हैं? ये वाकई में इतने अच्छे बने हैं? तीनों हाँ बोलते हैं और छोले भटूरे की बहुत तारीफ करते हैं। आरती को भी अच्छा लगता है। आज पहली बार कमल और उसकी बहन ने उसके खाने की तारीफ दिल खोल कर की थी। पद्मिनी अपने हाथ से कंगन निकालकर आरती और शिखा को देती है और कहती है कि इन्हें बेचकर छोले भटूरे के लिए जो भी सामान चाहिए वो सब ले आओ। दोनों बाजार जाकर सामान ले आती हैं और कुछ ही दिन में वो छोले भटूरे बेचने का काम शुरू कर देती है। आरती छोले बनाने के बाद जल्दी जल्दी भटूरे बनाने लगती है और देखते ही देखते फूले भटूरे निकलने शुरू हो जाते हैं। देखो, औरत होकर भी छोले भटूरे बेच रही है और वो भी कितने स्वादिष्ट। मैं लिख कर दे सकती हूँ, इस औरत का काम इतना अच्छा है कि थोड़े ही दिनों में इसकी दुकान चल पड़ेगी। मैं भी यही कहने वाली थी, मैंने इतने स्वादिष्ट छोले भटूरे कभी नहीं खाए। भटूरे देख रही हो तुम, कितने फूले फूले हैं और इनमें तेल भी नहीं है। धीरे धीरे आरती की दुकान के बाहर भीड़ लगनी शुरू हो जाती है। आरती को भी बड़ी हैरानी हो रही थी कि आखिर वो इतने अच्छे छोले भटूरे कैसे बनाने लगी है। तभी उसे याद आता है कि उस दिन उस भिखारिन ने उसे आशीर्वाद दिया था कि उसके हाथ के बने हुए छोले भटूरे सभी को पसंद आएंगे। हे भगवान, इसका मतलब उन अम्मा ने जो मुझे आशीर्वाद दिया था उसके जादू से ये जादुई छोले भटूरे बन रहे हैं।
वो मनी मन उस औरत को धन्यवाद देती है। थोड़े ही दिनों में उनका काम बहुत अच्छा हो जाता है। वो कमल का इलाज बड़े शहर में कराने का सोचती है और अपनी ननद को पैसे देकर कहती है कि तुम अपने भाई का इलाज कराओ, मैं यहाँ पर छोले भटूरे बेचकर पैसे कमाती हूँ।
तुम कितनी अच्छी हो आरती, मैंने हमेशा तुम्हें भला बुरा कहा, तुम्हारे गांव का होने पर तुम्हें फूहड़ कहा, लेकिन आज तुम्हारी वजह से ये घर चल रहा है। तुम मुझे इलाज के लिए बाहर भेज रही हो।
कैसी बातें कर रहे हो आप? आप मेरे घर मेरा तो हम लोग मिलकर ही तो काम करेंगे ना। बस आप जल्दी से ठीक होकर आ जाओ। और आरती जादुई छोले भटूरे बेचकर पैसे कमाने लगती है। उधर शिखा भी अपने भाई का इलाज कराती है और कुछ समय बाद कमल ठीक होकर वापस आ जाता है और आरती के साथ उसके काम में हाथ बटाने लगता है। आरती की मेहनत और जादुई छोले भटूरे की वजह से उन लोगों के हालात जल्दी ही सुधर जाते हैं।